बॉर्डर पर RTO चेक पोस्ट पर की जाने वाली अवेद वसुली के खिलाब नाकपूर के बंटी बाबाशे के देवरी बॉर्डर के चेक पोस्ट के पाथ आंदोलन पर बैठे है उन्होंने अवेद वसुली के खिलाब कारवाई करने की मांग भी इस समय की देश में रज्जो के बॉर्डर पर RTO चेक पोस्ट पर अवेद वसुली की जाती है लेकिन इसके खिलाब कोई आवज नहीं उठाता कई ट्रक चालको द्वारा इस वसुली के खिलाब दबी आवज में विरोध भी किया जाता है लेकिन अब इसके खिलाब बंटी बावा शिलके देवरी बॉर्डर के सामने अंदोलन पर बैठे है उन्होंने इस आवएद वसुली पर कारवाई करने की भारी मांग की है जबकि नागपूर ट्रेलर ओनर सीमियन ने अंदोलन की जगह पर जाकर अंशन पर बैठे बंटी बावा शिलके के इस अंदोलन को समर्थन दिया है जो सारा मुद्धा पंटी भावसेल के निजी ने लिया है यह भ्रस्टाचार का मुद्धा है और भ्रस्टाचार जिस पैमाने पर बड़े ब्यापक पैमाने पर पूरे प्रदेश नहीं पूरे देश में ब्याप थे और उसका कारण हमारा मोटर वीकल एक्ट है मोटर वीकल एक्ट में जो हमारा बनाया गया है वह बनाया गया है याता यात विवस्था को सुधारने के लिए सुरक्चित करने के लिए ब्यवस्थित करने के लिए तो वो करना तो दूर जिन लोगों को जिस एजेंसी को इसकी जवाबदारी दी गई है तो ये तो काम करते नहीं है जो काम नहीं करना चाहिए इसके माध्यम से अनावस्य ग्रूप से उगाई की जाती है ये आज का मुद्दा नहीं है ये हमेशा से चला आ रहा है और 2019 में जो करेगा और हम कहीं 200 के साथ में अग्रणी बनके चलेंगे आज 2019 से लेके दो हजार आज 22 हो गया ठाक के तीन पात है जैसा पहले व्योस्ता थी वैसी आज व्योस्ता है इसमें कोई अंतर नहीं आया है अब मैं आपको बताता हूं हमारी 95 परसेंट गाडिया बिल्कुल सही च ही गाडिया है हो सकता है थोड़ी बहुत माइनर चीजें नहीं रहती जो एक्ट में बनाई गई है कि डाइबर्स जूता नहीं पहने है अगनी सामा केंदर नहीं है यह हो सकता है कि फस्टेड वाक्स नहीं है चोटी चोटी चीज़े हम भी तैयार है उसके लिए आप इनकी लिख देतें कि धारा इसका धारा इसका वो धारा क्या ड्राइवर समझेगा क्या कौन समझेगा आप सीधे लिखिए ना कि क्या किसका चलान कर रहे हो आप क्या फेंस कर रहा है तो समझ में भी आए तो दुबारा वो गल्ती भी नहीं करेगा भाई जब पता चलेगा उसको अधिकार है उसका अनावस्चक पालन करते हैं दुरूपयोग करते हैं और दुरूपयोग करने के कान यह हमारे सब समाज में पूरी तरह से उत्पीलन का काम लगातार हो रहा है और इस मिसे में कई बात अच्छा हमारा दुर्भाग्य है कि हमारे जो भी ट्रांस्पोर्ट के संगठन है पूरे देश में व्याप्त है वो किसी एक शत्री के नीचे नहीं है पीडित सब है परेशान सब है लेकिन लडने के लिए कहीं कोई कर देआया है और हम सभी लोगों से हम लोग सभी लोगों से हावान करते हैं पूरे जितने भी लोग और जभी रान्सपोर्ट से जुड़े हुए लोग या नहीं है जब ही लोग इस पात का यह भरस्टाचार का मुद्दा बहुत दंभीर प्रफिर मुद्द है इसका समधान सबीने करना चाहिए हम सभी लोगों को इस अबंडर से सभी लोगों को आवान करते हैं और आने वाले समय में ये लडाई को और ज्यादिक से जादा कि इसको अंजाम तक कहुंचाने के लिए तब तक जब तक कि हम लोगों को सफल्ता प्राशन नी किया हुआ है और 20 अप्रिल को हमने मनसर क्योंकि मैं भी नागपूर में पैसेट अदार मतदार होगी बीच में से महां पारश्यत बना हूँ पारश्यत बनने के आद में बद्धे नागपूर विदान सब्सक्राइब से वहां प्रत्या चीज विदा कॉंग्रेस करते हो कहीने कई पर समस्या का निराकर करने का गाम आप करते हो लेकिन करने के बाद में भी हमारी जो हमारी जो शिकायत है आप तक आज तक कोछी नीगा आपको चेक्पेस में जिस परकार से अवईद वसुलिवापर की जाती है गुंडों के माद्यम से आठ्टियों के तमाम साती मंसर के चिकपोस पर लाइव वीडियो के माद्यम से हम लोग वहाँ पर गए ट्रॉक में बैठके जाने के बाद में वहाँ पर देखा कि ड्राइवर उत्राइवर विचारा उत्रा और आर्टियों से न मिलते हुए वो डायरेक्ट पीछे की खिड़की में जाने जीतनी घाड़ी जीतनी घाड़ी की फाइल रहती है कागजात की वह फाइल जाने की सिर्प जगा रहती और हप में उसने अगर ऐसा इसा इशारा किया तो 70 Summer व उत्मेलेकर धी हो जाता वहह के डिनिकारी कोईड़ी कि थे शेर्रे दुसरे दिन जब नाने 20 अधरी ने प्रशासन के और से दी गई है यह वर्धी पर रहते निंगे और अलग अलग जगह पर वरत्यक अधिकारी का एक मैं जरुने पाल के रखा हुआ है उन्हों ने इनके अवाइद बुंडे वहां पाल के रखे हुए कि सभीधान के अनुसार शासन के अनुसार पर पुछ पर एक आर्टीयो के बाद में उसके नीचे में चपरासी, उसके नीचे में एक राइ्टर, उसके नीचे में एक कलर्ट, ये चार लोगों के अलावा हूआ पर पाचवा आदमी चाहिए नि लिकिन आप अगर समयलो मैं आं जन से भी निवेदन करना चाहता हूँ कि वापर गुंडे दिखेंगे जो RTO ने पले हुए BKB News के लिए निलेश भरकाड की Special Report Love you दिपिका Bye सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि मेरा फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहांची जाता है सुरुची मसाले खाने में होरुची तो घर लाइए सुरुची